काफ़ी लोग ये जानना चाह रहे हैं कि हम घर बैठे अपने मोबाइल से bank of baroda में शून्य बैलेंस से खाता कैसे खोल सकते हैं। तो ये सब मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, मेरा नाम है बबलू राघव, आप देख रहे हैं Tech Raghav YouTube channel. दोस्तों, पिछले वाले वीडियो में काफ़ी लोगों ने मुझसे Instagram पे मैसेज करके पूछा था कि हम bank of baroda में zero balance से अपने घर बैठे अपने मोबाइल से खाता कैसे खोल सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पर मैं आपको सबसे पहले बता दूँ कि एसबीआई की तरह bank of baroda ने ये फैसिलिटी आपको नहीं दे रखी है कि आप ऑनलाइन bank of baroda में अपना अकाउंट ओपन कर लें। लेकिन यहाँ पर bank of baroda ने आपको एक फैसिलिटी दे रखी है कि आप ऑनलाइन अपने मोबाइल से उनको इन्फॉर्म कर सकते हैं। जब आप अपने मोबाइल से इनको इन्फॉर्म करेंगे तो वो आपको फिर जो है वो कॉन्टैक्ट करेंगे या आपके घर पर आएंगे और आपका अकाउंट खोल देंगे। तो किस तरीके से इन्फॉर्म करना है वो मैं आपको बता रहा हूँ। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, हम आ गए हैं अपने मोबाइल पर और यहाँ पर आपको कोई भी ब्राउजर जो है वो ओपन करना है। तो हम यहाँ पर क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लेते हैं। अब आपको यहाँ पे सर्च करना है B O B bank of Baroda. तो जैसे हमने यहाँ पे सर्च किया बी ओ बी और आपको ये सर्च करना है। जैसे आप यहाँ पे सर्च करेंगे तो यहाँ पर आप देख रहे हैं bank of baroda की यहाँ पे वेबसाइट आ चुकी है। नीचे आप हल्का सा देखेंगे तो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है Saving Account का, तो आपको इसी वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है और इसका जो लिंक है वो आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। तो यहाँ पर इनकी वेबसाइट जो है वो ओपन हो चुकी है। अब आपको जैसे हल्का सा आप नीचे आएंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ पर आपको ये अकाउंट जो है वो मिलने शुरू हो जाएंगे। तो यहाँ पर बहुत सारे यहाँ पर अकाउंट हैं, business account, platinum saving account. तो आप यहाँ पे देख रहे हैं महिला शक्ति ये अकाउंट, और यहाँ पे नीचे लिखा भी हुआ है कि इनमें फायदा क्या है। तो हम यहाँ पे जो है zero balance वाला बता रहे हैं, तो आप देख सकते हैं। तो आपको नीचे आना है। जैसे आप यहाँ पर नीचे आएंगे तो ये देखिए यहाँ पर ये अकाउंट आ चुका है। तो आप यहाँ पे देख रहे हैं बेसिक Saving Account, और यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये अकाउंट जो वो zero balance है, इसमें आपको 50 चेक जो है वो एक साल के लिए फ्री मिलेंगे। तो इसके लिए फिर आपको इन्फॉर्म करने के लिए यहाँ पर आपको ये ऑप्शन दे रखा है अप्लाई now, तो आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसा आप ये क्लिक करेंगे तो छोटा सा यहाँ पर आपको इंटरफेस मिल जाएगा। अब क्या है कि आपको ये फॉर्म जो है वो यहाँ पर एक फिल करना है। यहाँ पर आपको अपना नाम देना है। नाम देने के बाद में यहाँ पर आपको अपनी ईमेल आईडी डालनी है। ईमेल आईडी डालने के बाद यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर डालना है। फिर आपको अपना स्टेट डालना है, आप किस स्टेट में रहते हैं, तो जैसे कि हम उत्तर प्रदेश में रहते हैं। इसके बाद यहाँ पे ये है सिटी, तो यहाँ पे जो है कुछ हल्का सा वेट भी लगता है इनको ओपन होने में, तो यहाँ पे हम अलीगढ़ डालते हैं। तो फिर इसके बाद आपको ब्रांच की किस ब्रांच में आप अपना अकाउंट खुलवाना चाह रहे हैं वो ब्रांच यहाँ पर आपको अपनी सेलेक्ट करनी है। जैसे यहाँ पे ब्रांच पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अलीगढ़ में जितनी भी ब्रांच है वो यहाँ पर सब आ चुकी हैं। तो आप किस ब्रांच में अपना अकाउंट खुलवाना चाह रहे हैं तो आपको उसी वाले ब्रांच पर यहाँ पर क्लिक कर देना है।
इसके बाद में आपको ये वेरिफिकेशन जो कोड है, ये कोड आपको इसमें डालना है और यहाँ पर आपको एक क्लिक करके सबमिट पर क्लिक कर देना है। सबमिट पे क्लिक करने के बाद फिर होता क्या है कि आपको बैंक की तरफ से आपको कॉल किया जाएगा, या तो वो आपके घर पर आएंगे या आपको बैंक में बुलाएंगे। अब कब बुलाएंगे, क्योंकि इस टाइम कोरोना का वो चल रहा है, तो लगभग इस टाइम तो वो आपको नहीं बुलाएंगे बैंक में, ना ही आपके घर पर आएंगे। तो जैसे कि मैंने पहले अकाउंट खुलवाया था तो मैंने इसी तरीके से अकाउंट खुलवाया था, तो मेरे पास में ही बैंक थी, तो उन्होंने मुझे फोन किया था कि आप आ जाइए, तो मैं वहां पे गया था और उन्होंने मुझसे कहा था कि अपना पैन कार्ड और आधार कार्ड लेकर आना। उनके पास एक मैकबुक था, मैकबुक में उन्होंने मेरा आधार नंबर डाला और मेरे पास एक ओटीपी आया। तो जैसे ओटीपी उन्होंने फिल किया तो मेरा वहां पे नाम, एड्रेस, मेरा फोटो सब कुछ वहां पर आ चुका था। इसके बाद फिर उन्होंने मेरा एक केवाईसी लिया था। केवाईसी लेने के बाद फिर मेरा अकाउंट जो है वो ओपन हो चुका था। तो इस तरीके से आप अकाउंट अपना ओपन करवा सकते हैं bank of baroda में। तो दोस्तों इस तरीके से ये एक छोटा सा वीडियो था। अगर आपको पसंद आया तो प्लीज Like करें। अगर आप किसी और बैंक के बारे में जानना चाह रहे हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट भी कर सकते हैं और आप मुझे Instagram पर फॉलो भी कर सकते हैं। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।